तो लास्ट क्लास में students we did PDF and PMF, है ना? यहाँ तक कर लिया था ना हमने लास्ट क्लास में पीडीएफ पीएमएफ तक। तो आज का टॉपिक है CDF। CDF की फुल फॉर्म है क्यूमुलेटिव, Cumulative Distribution Function. ये बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे लिए, Cumulative Distribution Function. तो आज का सिर्फ टॉपिक CDF है बच्चों, तो सिर्फ CDF पे ही फोकस करना आज, बहुत इंपॉर्टेंट है। आपको भी आज पहली बार ही पता चलेगा कि CDF में इतना कुछ है। ठीक है, CDF बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो पहले हम CDF बात करते हैं discrete. X is a discrete random variable. X एक डिस्क्रीट random variable है। तो डिस्क्रीट random variable के अंदर पीएमएफ होता है, ये बात तो हम पढ़ चुके हैं ना बेटा। नोटेशन स्मॉल एफ से लिखते हैं, याद है आपको, बताया था कि नहीं? और पीएमएफ को इवैल्यूएट करने से Probability आती है कि नहीं? तो पीएमएफ आपको गिवन है और आपको CDF फाइंड करना है। ठीक, CDF फाइंड करना है। पहले देखिए बोर्ड पे ध्यान से। ऑनलाइन वाले बच्चों आप भी पूरा अच्छे से इंटरेक्ट कर सकते हो, करना तुमसे ज़्यादा तो वहाँ है, मतलब ऑनलाइन में देखो ना क्या कमाल है। तो बस वैसे मैं I am going to give a session on कि ऑनलाइन में पढ़ाई कैसे करें आप। सिंपल, ऑनलाइन कोई बच्चा पढ़ना चाहता है कभी भी, ऑनलाइन में कैसे पढ़ाई करें, ये भी एक, एक स्पेशलिटी है जो हमने सीखी है कि कैसे पढ़ सकते हैं ऑनलाइन वाले भी। ये जो टू एक्स वाले ना, टू एक्स वाले, सर मैं टू एक्स पे लेक्चर कंप्लीट कर लूँगा, तो वो कंप्लीट ही हो जाता है लेक्चर, फॉर परमानेंटली कंप्लीट। खैर, फाइंड CDF। CDF को लिखते हैं कैपिटल एफ एक्स एक्स से, स्मॉल से कैपिटल हो जाता है। तो probability up to the point X ये होता है। देखो ये है probability exactly at a point X, exactly at a point. तो एक्स की Probability और एक्स तक की, फर्क है ना दोनों में। Probability up to the point X, up to the point x. Please board पे ध्यान से देखिए, इसके माथे पे छपा है एग्जैक्टली स्मॉल एफ के माथे पे, और कैपिटल एफ के माथे पे छपा है अप टू, और दोनों ही Probability बताते हैं। दोनों क्या बताते हैं? ये Probability बताएगा exactly at a point x, और ये बताएगा probability up to the point. तो स्मॉल एफ और कैपिटल एफ नहीं है, आज के बाद से नई नोटेशन है आपकी ये। कैपिटल एफ मतलब अप टू और स्मॉल एफ मतलब, बस ये याद रखो, जब भी कैपिटल एफ कहीं पे दिख जाए मतलब अप टू याद आना चाहिए आपको एकदम से दिमाग में। तो up to the point x formula. तो CDF के एग्जाम्पल क्या क्या थे वो एग्जाम्पल्स पे आते हैं, पहले फॉर्मूला बनाना सिखाते हैं बच्चों ऑनलाइन वालों आपको। फॉर्मूला डिस्क्रीट है तो समेशन आएगा। प्रॉब्लम जहां से भी स्टार्ट होगी, जैसे क्रिकेट का स्कोर कहां से स्टार्ट होता है? जीरो से। क्या मैच शुरू होते पता है कितना बनेगा? तो अपर लिमिट क्या होगी इसकी? एक्स। अरे एज बताया था मैंने आपको, आज की एज बताओगे कि आज तक की? तो जब पैदा हुए थे कितने दिन के थे? जीरो डेज। और क्या पता है आप सबको कितने साल तक जियोगे आप लोग? अपर लिमिट क्या है इसकी? एक्स। कार खरीदी आपने नई गाड़ी, कितने किलोमीटर चली हुई थी? वैसे मिलती नहीं आपको जीरो पे, आपको दो चार पांच में मिलती होगी, पर मान लेते हैं जीरो। तो आपको पता है कितने किलोमीटर चलेगी वो? अपर लिमिट पता है किसी को भी? नहीं पता होती बेटा, समझे कि नहीं? आपकी हाइट गुरलीन, तुम्हारी हाइट आज तक की बताओगे कि आज की? कम हो सकती है, लेकिन पैदा होते वक्त हाइट कितनी थी? अरे जीरो नहीं थी, कुछ और थी ना, जीरो से ज्यादा होगी ना। और आपको पैदा होते ही पता था कितने, कितनी हाइट बढ़ेगी आपकी? नहीं। अपर लिमिट क्या है? एक्स। तो ज्यादातर किताबों में यहां माइनस इन्फिनिटी लिखा होता है, तो मुझे उससे पूछना है किताब लिखने वाले से, भाई तूने माइनस इन्फिनिटी क्या सोच के लिखा है? तो कोई भी प्रैक्टिकल प्रॉब्लम बताओ जो माइनस इन्फिनिटी से स्टार्ट हो रही हो आपके लाइफ में, जो भी कुछ बताओ, आपके मन में दिमाग में कुछ भी आ रहा हो। Number of goal in a football match कहां से स्टार्ट होगी? मिनिमम। मैक्सिमम प्रॉब्लम या तो जीरो से होंगी या जीरो से आगे होती है। तो जो माइनस इन्फिनिटी वाली बात वो कहता है ना, वो प्रॉब्लम आपको कुछ क्रिएट करनी पड़ेगी। समझ ले मेरी बात? तो हम ना माइनस इन्फिनिटी लिखते हैं, ना जीरो लिखते हैं, ना कुछ लिखते, हम लिखते हैं जहां से प्रॉब्लम क्या होगी, स्टार्ट होगी, कहां, वहां से कहां तक, और अपर लिमिट कभी भी हमें पता करेक्ट। और यहां आ जाएगा मेरे बेटा स्मॉल एफ एक्स, जिसको आप बोलते हैं probability exactly at a point x. ये फॉर्मूला है इसका। और पहली बात, एफ एक्स एट वही, वही CDF होगा जो ये बातें सेटिस्फाई करेगा। मिनिमम Probability क्या होगी बताओ?
जीरो। अरे माइनस इन्फिनिटी मतलब इम्पॉसिबल ना यार। What is the probability of impossibility? Zero. जो चीज इम्पॉसिबल है उसकी probability क्या आएगी भाई? अच्छा, इन्फिनिटी तक probability को ऐड करते जाओ तो मैक्सिमम कितनी हो जाएगी? और नॉन डिक्रीजिंग भी होगी कि नहीं होगी बताओ? जैसे सुनो, क्या दो महीने तीन महीने से छोटे हैं? तो दो महीने तक जितनी डेथ होंगी, मान लो पांच डेथ हुई दो महीने तक, तो तीन महीने तक कितनी डेथ होंगी कम से कम? पांच या पांच से कोई जिंदा थोड़ी हो जाएगा। अरे सोचो ना, तो less than और equal to F x three होगा कि नहीं होगा बताओ बेटा? तो नॉन डिक्रीजिंग होगा मतलब कहने का। तो अगर ये तीनों बातें सेटिस्फाई हो रही हैं तो वो CDF है, वरना वो CDF। तो CDF होने के लिए क्या गिवन होना चाहिए पहले आपके पास? PMF, probability mass function given होना चाहिए, तभी आप CDF निकाल सकते हैं। पहले लिखिए फॉर्मूला सब लोग, मुझे बता दो ना प्रॉब्लम। वास्तव में माइनस इन्फिनिटी नहीं आना चाहिए, जीरो भी नहीं आना चाहिए, क्या आना चाहिए? हर प्रॉब्लम के हिसाब से रेंज होती है, करेक्ट है ना बेटा? जैसे हाइट का एग्जांपल दिया तो हाइट जहां से भी स्टार्ट होगी, जो पैदा हुए 122 सेंटीमीटर कोई बच्चा हुआ, कोई 120 सेंटीमीटर का, कोई जो भी व्हाटएवर इट इज 20 सेंटीमीटर, तो उसके बाद ही तो बढ़ेगी बेटा। तो मेरा कहने का तात्पर्य ये है, हम लोअर लिमिट को फिक्स ना करें जहां से प्रॉब्लम स्टार्ट होती है, और अपर लिमिट तो फिक्स हो ही नहीं सकती। हो गया भाई यहां तक। अब क्वेश्चन करना सीखो पहले न्यूमेरिकली, फिर भावनाओं में आना अपनी। एग्जाम्पल वन, सब बच्चे ध्यान से देखो, एक बहुत छोटा सा क्वेश्चन डिस्कस कर रहा हूं आपके साथ। X zero one two three, ये probability है x की मेरे बेटा, one by eight, three by eight, three by eight and one by eight. Total probability क्या हो गई बेटा? तो क्या ये PMF है ना? क्या probability की हर पॉइंट की जीरो से वन में है और टोटल probability कितनी है? तो ये PMF है बेटा। अब CDF यही बोला था, अप टू द पॉइंट, अरे less than equal to आ गया ना, तो जीरो तक की probability, वन तक की, टू तक की सेवन बाय एट और थ्री तक की। आप ट्वेल्थ में ऐसे ही करते थे ना, नाइन टेंथ ट्वेल्थ कभी भी, अरे करते थे ना। ये गलत है। क्यों गलत है अभी सीखो इसको। ये ऐसे लिखा जाएगा CDF। मेरे साथ ध्यान से देखिएगा सारे बच्चे, मैं बिल्कुल अच्छे से समझाऊंगा, ध्यान से देखो बस।
ये जीरो वन टू और थ्री। जीरो की Probability क्या है? वन बाई एट, वन की थ्री बाई एट और ओके। प्लीज बोर्ड पे ध्यान से। सबसे पहले मैं माइनस इन्फिनिटी, मैं यहां से यहां चला, मैं कहां पर हूं बताओ जरा, कहां पर हूं? तो I start from here, x is, वहां तक की Probability कितनी है ऐड करो जीरो। मिनिमम Probability कितनी होगी हमेशा? अरे करेक्ट है। अब मैं यहां से चला, पहले यहां था, अब यहां कहीं हूं। Where is x, where is this x? Greater than और equal to zero but less than, yes और नॉट? यहां तक की Probability बताओ।
One by
करेक्ट बेटा, बिल्कुल सही। मैं फिर चला, मैं पहले यहां था, फिर यहां था, अब यहां कहीं आ गया। This is x, where is this x? And less than, वहां तक की Probability. Very good,
four by
Four by eight.
Correct, बिल्कुल एकदम बेटा। पहले मैं यहां था, फिर यहां आया, फिर यहां, और अब यहां कहीं हूं। दिस इज एक्स, यहां तक की मेरे बेटा। Greater than equal to two but less than three, तो यहां तक की हो गई सेवन बाय।
Seven by eight.
तो इससे एक और लास्ट में जाऊंगा मैं ऐसे ही, यहां आ जाएगा एक्स कहीं पे, यहां आ जाएगा एक्स, तो बताओ एक्स कहां है वहां पर?
Sir one.
वन आ जाएगी कि नहीं आ जाएगी बताओ? कैसे चल रहा हूं आगे, समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा? इसका इंपॉर्टेंस अभी बताता हूं, एक सेकेंड। ये क्या बताता है, इसके माथे पे क्या लिखा है? पक्का? इधर आओ बोर्ड पे मेरे साथ सारे बच्चे। बता बेटा इसका मतलब क्या है? What is probability exactly at one? मजा वन बाय एट बेटा, और
So one by eight. Sorry, three by eight.
आराम से। Exactly at two, correct. Exactly at two point five, exactly, तो जय माता दी।
seven by eight. Sorry zero.
एग्जैक्टली एट थ्री, ओके। ये स्मॉल एफ है कि कैपिटल एफ है ये? अब आ जाओ up to one, up to one, yes, देखते जाना अभी। Four by up to two, two, two यहां पर आ रहा है ना, देखो यहां पर seven by eight, up to two point five, Seven by up to three, up to hundred, correct है ना? अप टू 1.9, 1.9 इससे छोटा होगा ना 2 से, 4 बाय, बताओ यहाँ कहीं 1.9 लिखा है, यहाँ कहीं 2.5 लिखा है, यहाँ कहीं 100 लिखा है। So this is not a good way of determining या finding CDF. This is the best way of doing so. अभी और पता चलेगा क्यों, पहले फर्क समझ में आया दोनों में कि नहीं आया बताओ। और हम इस तरीके से लिखते हैं, ये ज्यादा अच्छा तरीका होता है हमारा लिखने का। इसकी मैं प्रैक्टिस करवाऊंगा आपको अभी लिखने की। बात क्लियर है मेरी? ओके, पहले उतारो बेटा आराम से, लिख लिया बेटा? हम्म, कोई बात नहीं, अभी दोबारा से देखिए, आइए बोर्ड पे, सारे बच्चे चीज दोबारा से होगी सब कुछ, सब मेरे साथ इधर बोर्ड पे please. Example number 2 everyone, this is f of x is x by 6 where x is 1, 2 and 3. PDF given है, कहता है फाइंड CDF. मेरे साथ बोर्ड पे सारे बच्चे, पेन छोड़ दीजिए। आपने यहां लिखना है कैपिटल एफ एक्स। प्लीज ध्यान से सुनिए, सबसे छोटा नंबर क्या है, आपको ऐसे लिखना है, लेस देन 1 से स्टार्ट करना है, एक तरफ इक्वल टू लगाना है लेकिन एक तरफ इक्वल टू नहीं लगाना है। जो नंबर इधर होगा वो इधर भी होगा, करेक्ट है? मिनिमम Probability 0 होगी, मैक्सिमम, ये इतना तो कर सकते हैं हर क्वेश्चन में हम लोग। अब बताओ 1 तक की Probability, एक्स को 1 रख दो, 2 तक की, इन दोनों को ऐड करके यहां लिख दो, 3 बाय 3 तक की, इन तीनों को ऐड करके लिख दो यहां पर। क्या यही CDF आएगा? पूछ रहा हूं बेटा। What is the probability up to the point 2.1? Two, yes बेटा, 2.9 up to the point 2.9, right है ना?
Three by six. Three by six.
ग्राफ बेटा डिस्क्रीट और कॉन्टिन्यूस को अलग-अलग अच्छे से समझो ताकि मिक्स क्वेश्चन कर पाओ जो पेपर में आता है हमारे। मान लो ये 1 है, 1 बाय 6, 2 बाय 6। डिस्क्रीट में वाई एक्सिस पे हमेशा Probability होगी और एक्स एक्सिस पे random variable होगा आपका 0, 1, 2 और 3। ग्राफ देख लीजिए, लेस देन 1 मतलब 1 इंक्लूडेड नहीं है, गोला खाली है, क्या Probability है बताओ? 0। 1 से 2 में तो 1 यहां पर इंक्लूडेड है लेकिन 2 इंक्लूडेड देखो नहीं है ना इक्वल टू यहां पर बेटा। 2 से 3 में यहाँ टू इंक्लूडेड है, थ्री इंक्लूडेड, और थ्री से आगे बेटा क्या ये ऐसे स्टेप ग्राफ बनेगा कि नहीं बनेगा? ये CDF का ग्राफ है, इसको जंप फंक्शन भी बोलते हैं, जंप, इसको स्टेप ग्राफ भी बोलते हैं। मिनिमम PROBABILITY क्या है बताओ, मैक्सिमम क्या है, क्या ये नॉन डिक्रीजिंग है, क्या ये सभी इंटीग्रल वैल्यूज पे डिसकंटिन्यूअस है कि नहीं है? सभी किस वैल्यूज पे? इंटीग्रल वैल्यूज पे क्या है ये? कॉन्टिन्यूटी कहां पर है बताओ इसमें? नॉन इंटीजर्स, वंडरफुल। जैसे कि अगर कॉन्टिन्यूटी ढूंढनी है तो ये कोई नॉन इंटीजर बताओ, यहां पर कॉन्टिन्यूटी है कि नहीं बताओ? Left hand limit is equal to right hand limit is equal to limit आ रही है कि नहीं आ रहा? तो जब भी ग्राफ x-axis के पैरेलल बने तो वो डिस्क्रीट का CDF है। जब भी ग्राफ x-axis के पैरेलल बनेगा तो किसका CDF है वो? Minimum probability zero, maximum one, non decreasing और स्टेप ग्राफ या जंप फंक्शन बोलते हैं इसको। रुक जाइए एक सेकेंड, एक बार और बस, एक एक सेकेंड बेटा प्लीज लिख लेना, I will give you full time, board भर के देता हूँ टाइम। फिर से बनाते हैं, चलो। X बाय टेन, x है आपका one two three four, CDF बनाते हैं। चलिए बताओ कैसे लिखूं सबसे पहले, how should I start? Less than one से स्टार्ट करूं ना, एक तरफ इक्वल टू लगाता हूं, एक तरफ इक्वल टू नहीं लगाता हूं, right?
Yes sir.
Greater than equal to three, less than four, greater than equal to four, less than, बस हो गया ना, ये, ये यही है ना। मिनिमम जीरो, मैक्सिमम वन तक की,
One.
टू तक की,
Three by ten.
थ्री तक की,
Six by ten.
करेक्ट है मेरे बेटा। अरे क्लियर है? अच्छा बताना जरा, what is small f x at one point five है ना, and what is capital F x at one point five?
One by ten.
Correct है ना। ओके उतार लीजिए अब आराम से। तो ये आपने क्या किया अभी, पीडीएफ गिवन, पीएमएफ गिवन था और उससे क्या फाइंड किया आपने? ठीक। आप CDF से भी पीएमएफ निकाल सकते हैं। कैसे? जैसे कुछ एग्जाम्पल होते हैं वो आपको क्यूमुलेटिव ही दिए होते हैं, जैसे क्रिकेट का स्कोर मैं पूछूंगा, मैच स्टार्ट हो गया होगा शायद, है ना?
आज है ना मैच क्रिकेट के स्टोर में मेरे बेटा, जैसे मैं पूछा आपसे टेंथ ओवर तक, टेंथ ओवर का स्कोर पूछूँगा तो टेंथ ओवर का थोड़ी बताओगे, तक का बताते हो ना आप। सर सेवेंटी रन हो गए और नाइन्थ ओवर तक हो गए मान लो सिक्सटी फाइव, तो बताओ दसवें ओवर में कितने बने, माइनस करके आंसर आ जाता है। तो आप ऐसा कर सकते हैं, अगर आपको probability x is equal to A चाहिए तो probability x is less than equal to A में से क्या माइनस करते हैं, x is, अरे अरे तेरी लैंग्वेज लिख देता हूँ यार, घबराया कर रहे हो, ये ऐसे बोल रहा है ए माइनस लिखने को, ना, एक ही बात है बेटा, ठीक है। तो up to the point A minus x is less than A, तो ए बच जाएगा ना आपके पास। अरे बोलो भाई। हम्म, खैर इससे जैसे आपको कोई क्वेश्चन मिला, देखो प्लीज बोर्ड पे सारे बच्चे मेरे साथ इधर, तो आप क्या करेंगे, आप खुद ही सोचिए। X is less than zero, मैं बहुत इजी सा एग्जांपल दे रहा हूँ just for a better understanding of the things. ये एग्जांपल हम कर चुके हैं अभी, ये CDF दिया हुआ राइट आपको, है ना। और आपको क्या पूछ रहा है पता है वो क्वेश्चन में, आपसे पूछ रहा है सर मुझे बताओ x is less than two, मुझे बताओ x is less than equal to two, मुझे बताओ x is greater than two, मुझे पूछ रहा है x is greater than equal to two, मुझे पूछ रहा है x is between one and three, और ये बहुत सारे सवाल पूछ रहा है मुझसे एग्जामिनर। तो मेरे बच्चों को मैं बहुत प्यारी सलाह दूँगा, कभी भी फॉर्मूलों के चक्कर में नहीं पड़ना है। कई बार फॉर्मूलों से आसान आपकी कॉमन सेंस काम कर रही होती है अच्छे से। जैसे कॉमन सेंस कैसे काम करती है देखिएगा जरा अभी आप। अब अगर आप फॉर्मूला के चक्कर में पड़ेंगे गलती होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। अब कॉमन सेंस क्या कहती है, इन सब का जवाब देना है। आप एक लाइन खींचें, किस किस नंबर पे इक्वल टू लगा बताओ, जीरो वन टू और अब मुझे एट अ पॉइंट Probability जीरो की Probability चाहिए तो वन बाई एट को जीरो में से माइनस कर दो तो जीरो की आ गई ना, वन की चाहिए फोर बाई एट माइनस, तो क्या आंसर आ जाएगा सेवन, हाँ सेवन बाई एट माइनस तो टू, हाँ ऐसे आ गया।
By five by
अब ध्यान से देखना जरा प्लीज, क्या मांगा है लेस देन, गोला खाली छोड़ दो, बताओ आंसर क्या है, ऐड करके बताओ।
Four by
Seven by
यस। अच्छा less than equal to two मांगा, फोर बाई एट हो गया ना ये, less than equal to गोला इंक्लूड कर लो। अब बताओ, वाओ, फिर पूछा सेवन बाई एट बोला ना आपने, ग्रेटर देन टू बोल रहा है, बोलो क्या आंसर लिखूं, बोलो। ग्रेटर देन टू मतलब टू को इंक्लूड नहीं करना, ये आएगा ना आंसर में, क्या आएगा answer?
one by
Greater than equal to two बोलो। वाओ, वन से थ्री, वन भी इंक्लूडेड नहीं है, थ्री भी इंक्लूड नहीं है, बोलो।
four by
यस, अब वन भी इंक्लूडेड है और थ्री भी इंक्लूडेड है, बोलो। मैंने तो कोई फॉर्मूला नहीं लगाया, मैंने कोई फॉर्मूला, एक लाइन खींची फटाफट, जो मर्जी पूछ भाई। अरे कई बार सिंपल तरीका भी अच्छा होता है, जरूरी नहीं कि हम चीजों को कॉम्प्लिकेट ही करें बेटा। अरे ठीक है, तो ऐसे CDF दिया और आपसे ऐसे प्रोबेबिलिटीज मांग रहा है तो फॉर्मूले के चक्कर में ज्यादा मत पड़ना, सीधा लाइन खींच के फटाफट आंसर बताना उसको, और वो गलत बिल्कुल नहीं होंगे आपके आंसर्स। चलिए उतारी कुछ उतारना है तो, तो ये जो टॉपिक चल रहा है ये उल्टा वाला टॉपिक चल रहा है। CDF से क्या निकाल रहे हो आप यहाँ पर? पीएमएफ। तो आपको यहाँ CDF गिवन था और ये सब पूछ रहा था, ये लिख लिया इतना, ऐसे पूछ रहा है आपसे कुछ, बता देंगे ये सारे आंसर आपको। CDF दिया है, सब पूछ रहा है आपसे।
तो क्या करोगे फिर से ऐसे लाइन ड्रॉ कर लोगे कि नहीं मेरे बेटा? देखो पहले क्या करोगे आप मेरे बच्चों, फटाफट आंसर बताएंगे हम लोग। क्या क्या नंबर है जिसपे इक्वल टू लगा है मेरे बेटा? वन, थ्री और फाइव। तो one by four minus zero, तो वन बाई फोर आएगा ना बेटा। One by two minus one by four, अरे तो सब वन बाई फोर आ रहा है, यही आया ना। अब बताओ x less than equal to three, three by x equal to three, x less than three, हाँ मतलब टू बाय फोर एक ही बात है ना, greater than equal to one, इसका आंसर बताओ क्या हो गया? माइनस पॉइंट फोर यहां आएगा ना, और से फोर बीच में आएगा यहां पर बेटा, है ना। तो क्या आंसर आया बताओ? One by two, x is greater than three and less than five, zero. अरे कोई पॉइंट ही नहीं आ रहा भाई, नहीं आया समझ में आ गया? बहुत इजी है ना ये तरीका। हम्म। दिक्कत तब आती है जब मैं डिस्क्रीट के साथ कॉन्टिन्यूस बता दूंगा। बता दिया दोनों को मैंने, फिर मैंने क्वेश्चन दे दिया मिक्स्ड का, वो क्वेश्चन ऐसा हो सकता है मिक्स्ड डिस्ट्रीब्यूशन, ना वो प्योरली डिस्क्रीट का होगा ना प्योरली कॉन्टिन्यूस का होगा, वो मिक्स्ड हो जाएगा। ओके, तो मैंने क्या सिखाया, मैं समरी देता हूँ आपको। मैंने सिखाया x is a discrete random variable, x एक डिस्क्रीट random variable है। मैं यहाँ पर पीएमएफ है और यहाँ पर क्या है बेटा, सीडीएफ। पीएमएफ से सीडीएफ पे जाना था तो फॉर्मूला क्या था बेटा, समेशन कहाँ से कहाँ तक, स्टार्ट टू एक्स, अरे है ना, तो सीडीएफ चले गए। अब सीडीएफ से वापस कहाँ आना है हमें वापस, तो हमें x is equal to A चाहिए, तो क्या करें बेटा, x is less than equal to A में से क्या माइनस कर दें, 99% जीत हो गया अगर आपके आप ऐसे लिखना सीख जाओगे तो। वो कैपिटल एफ और ए, कैपिटल एफ में माइनस प्लस वो सब छोड़ दो, भूल जाओ आप, आप इसी नोटेशन को प्रेफर करो आप। तो ये हमने करा है अभी तक। आगे चले और एग्जाम्पल्स बताओ मुझे सीडीएफ के जल्दी से, कुछ एग्जाम्पल सीडीएफ का, डिस्क्रीट वाला, क्रिकेट का स्कोर है ना, ये एग्जाम्पल याद रखने हैं। क्रिकेट का स्कोर, फुटबॉल के गोल्स ना, number of goals in a football match, goals in a football match जो भी है।
CDF के एग्जांपल है क्रिकेट का score, number of goals in a football match, ठीक है। और जब भी वर्ड डिस्क्रीट आएगा तो हम किसकी बात कर रहे होंगे? अराइवल पैटर्न की। किसकी बात कर रहे होंगे बेटा? अराइवल। अराइवल पैटर्न हमेशा डिस्क्रीट होता है। डिस्क्रीट का CDF हमारे जीवन में बहुत बड़ा रोल कोई प्ले नहीं करता है डिस्क्रीट में, क्योंकि Probability पीएमएफ से ही आ जाती है। लेकिन कॉन्टिन्यूस में CDF बहुत बड़ा रोल प्ले करता है, क्योंकि कॉन्टिन्यूस में जो पीए, पीडीएफ होता है वो Probability नहीं देता, उसको क्या करना पड़ता है आपको? इंटीग्रेट करना। तो कॉन्टिन्यूस का CDF आपके लिए बहुत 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 ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। डिस्क्रीट का तो सिर्फ इसलिए बताना पड़ा मुझे कि मैंने बताया ना मिक्स डिस्ट्रीब्यूशन की प्रॉब्लम अगर आ जाए तो तब काम आता है सिर्फ ये, ठीक, वरना कॉन्टिन्यूस का बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए जी आ जाइए बोर्ड पे। तो फिर x is a continuous random variable, तो यहाँ था पीडीएफ, इसको लिखते हैं स्मॉल एफ एक्स से, करेक्ट है ना बात? ये किससे बड़ा बराबर होता है? इस बात का मतलब क्या है? Yes, function always lie above. आपके जीवन में तो कभी भी below x axis function PDF आएगा ही नहीं, ठीक है। तो हमेशा कहाँ आएगा? अबव x-axis. और ये ये इवैल्यूएट करने से Probability नहीं आती, पता है ना ये बात? क्या करना पड़ेगा Probability निकालने के लिए इसको?
इंटीग्रेट।
यस बेटा, तो Probability 1 आ जाएगी मैक्सिमम फुल रेंज पे करोगे तो। लेकिन हमारा काम है, हमें ये गिवन है, हमें फाइंड करना है CDF, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, 5 स्टार टॉपिक, 5 स्टार। मतलब अगर मेरी बुकलेट आपको मिलेगी, random variable की जो बुकलेट मिलेगी, आप उस बुकलेट में चैप्टर 1 होगा, chapter 1 will be only talking about PDF and PMF. जैसे मैं पढ़ा रहा हूं वैसी मेरी बुक्स हैं, और जैसा मैं यहां बताता हूं वैसा वहां पर थ्योरी दी हुई है बुक्स में, ठीक। अब हम बात, जैसे CDF चैप्टर ही अलग है, बिल्कुल चैप्टर अलग है, हर, हर टॉपिक पे एक चैप्टर है मतलब पूरा, ठीक। तो बात करते हैं CDF की, कॉन्टिन्यूस के अंदर बड़ा इंपॉर्टेंट है, प्लीज ध्यान से देखिएगा। क्या बोलेंगे इसको? CDF की फुल फॉर्म क्या होगी? क्यूमुलेटिव नहीं बेटा, डिस्ट्रीब्यूशन फंक्शन ही बोला जाता है यहां पर। दोनों में, चाहे डिस्क्रीट हो चाहे कंटिन्यूस हो, दोनों में CDF का नाम क्या होता है? क्यूमुलेटिव या सिर्फ डिस्ट्रीब्यूशन फंक्शन या सिर्फ फंक्शन के नाम से जाना जाता है, ठीक। अच्छा जी, कैसे लिखा जाएगा ये मैंने बताया आपको, कैपिटल एफ एक्स से लिखा जाएगा, याद है ना। ये कहां तक की Probability बताता है, probability up to the point x. Formula discrete में समेशन होता है तो कॉन्टिन्यूस में क्या होता है, इंटीग्रेशन। प्रॉब्लम्स, तुम इंतजार करते हो, इंतजार एक इंटरवल में करते हो कि नहीं करते हो बताओ। अरे पूछ रहा हूं, तुम में से कोई माइनस इन्फिनिटी में जाके इंतजार करता है? मिनिमम इंतजार कब कितना करते हो? जीरो ना? अरे बोलो, जीरो नहीं होता वैसे तो कोई टाइम, जीरो होता ही नहीं है, पर फिर भी हम जीरो लेके चल लेते हैं। क्यों? क्योंकि बेटा रिवाज है, इवेंट्स को काउंट करने का एक फैशन है। कभी भी कोई इवेंट आप काउंट करना स्टार्ट करेंगे, जिस टाइम पे स्टार्ट करेंगे उस टाइम को क्या माना जाएगा? जीरो। और उस टाइम पे कोई इवेंट अकर करके देख लो, कॉइन टॉस करो अभी सारे, जिस टाइम पे टॉस करोगे उसी टाइम पे गिर जाएगा क्या? नहीं। तो जिस टाइम पे टॉस करोगे उस टाइम को क्या माना जाता है? और जो भी इवेंट होगा उसके बाद होगा ना बेटा। अरे बोलो, हाँ। तो इवेंट को काउंट करने के तरीके होते हैं। कोई भी इवेंट होगा तो वो इंटीजर value होनी चाहिए, जैसे नंबर ऑफ डेथ्स 1.3 डेथ हो सकती है किसी की। अरे ये तो डेथ नहीं होगी, 0 1 2 3 ऐसा ही होगा ना भाई। और कभी भी स्टार्ट करते किस टाइम पे स्टार्ट करते हैं? जीरो पे। पर फिलहाल हम मान लेते हैं हम 12 बजे इंतजार करना शुरू कर रहे हैं। तो जहां से भी स्टार्ट करोगे, आपको पता है आपका दोस्त कब आएगा, तो अपर लिमिट क्या होगी हमेशा? एक्स। वहां समेशन था, यहां क्या है बेटा? इंटीग्रेशन। स्मॉल एफ एक्स, ये पीडीएफ है आपका। अच्छा, एफ एक्स ना करके डमी वेरिएबल चेंज कर देते हैं मेरे बेटा, इसको कर देते हैं f of t dummy variable, क्योंकि लिमिट किसकी फॉर्म में आ गई? एक्स के फॉर्म में। थोड़ा सॉल्व करना आसान रहेगा आपके लिए। ओके, तो ये फॉर्मूला हो गया हमारा। वो चार बातें। पहली बात, Probability मिनिमम कितनी होगी? जीरो। मैक्सिमम, हाँ, अगर ये बातें सेटिस्फाई नहीं हो रही है तो वो CDF नहीं है भाई। तीसरी, नॉन डिक्रीजिंग बोला था बेटा। यहां पर एक चौथी बात भी है, फोर्थ, जो कि डिस्क्रीट में नहीं थी। CDF is continuous on the real number line on the right hand side, real number line on the, जैसे फोटो कॉन्टिन्यूस में y axis पे पीडीएफ आता है, अरे बोलो, और ये Probability करेक्ट, x axis पे random variable होता है हमारा, अरे है ना, हाँ, x axis पे हमारा random variable होता है। बोर्ड पे देखें सारे बच्चे, ये CDF का ग्राफ बना रहा हूं।
तो CDF का ग्राफ बनाऊंगा तो CDF तो क्या देगा आपका, बोलो CDF क्या देगा? Probability देगा ना CDF तो, बोलो बच्चों।
Yes sir.
और मिनिमम Probability कितनी है, मैक्सिमम कितनी है, नॉन डिक्रीजिंग है, और क्या ये ग्राफ कॉन्टिन्यूस भी है?
One. Yes sir.
डिस्क्रीट में और इसमें फर्क क्या है? डिस्क्रीट में और इसमें फर्क क्या है? क्या बेटा ये कॉन्टिन्यूस है? यस। जैसे वहां तो हमने ऐसे बनाया ये, फिर हमने यूं करके यूं बनाया, याद है? फिर यूं करके यूं बनाया था, वो स्टेप ग्राफ था ना बेटा, वो वो भी मिनिमम जीरो था, मैक्सिमम वन था, नॉन डिक्रीजिंग था, पर वो कॉन्टिन्यूस नहीं था। अरे करेक्ट है बात, हाँ। तो दोनों को कंपेयर कर सकते हो, डिस्क्रीट का कौन सा है और कॉन्टिन्यूस का कौन सा है। उतार लीजिए पहले। नहीं, मैंने को बताया जीरो से इन्फिनिटी जाएगी, पीछे लेके गया हूँ बेटा। अरे ये, ये पर्पल वाला पीछे भी क्या बेटा बोला आप, बोलो कहाँ है वो? क्या किया कंक्लूड आपने उससे? रेंज एक्स एक्सिस में बोलो, बोलो जय माता दी बोलो, अरे बोलो, आपको आज पड़ जाएगी थोड़े दिनों में। देखो भगवान का नाम दिलवा रहा हूँ यार, ऐसा कुछ कर थोड़ी रहा हूँ मैं। बेटा मेरी बच्ची, ये तेरा पीडीएफ यहाँ लाई करेगा F of X, F of X Y axis पे होगा और random variable x axis पे होता है। random variable कहाँ से कहाँ तक होगा, उसका इससे कोई लेना देना नहीं है मेरे बिटिया। The PDF always lies above the x axis ना, तो x-axis तो इधर भी है और तो जो random variable है वो x-axis पे आएगा और फंक्शन ऊपर जाएगा ना बेटा इसके। तो f of x greater than equal to zero का मतलब इसकी रेंज के बारे में कुछ नहीं कह रहा वो, वो फंक्शन के बारे में कह रहा है। जो भी फंक्शन की value आएगी वो सारी किससे बड़ी होंगी, जीरो या जीरो से बड़ी।